नमस्कार दोस्तों, मैं अश्विनी पांडे, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। अब हाल ही में USA अपने ही प्रोपोगंडा में फंस गया है, क्योंकि हाल ही में क्या हुआ था कि जो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम रैंक है उसमें एक सौ अस्सी देशों में भारत का रैंक एक सौ इकसठ था, इजराइल का बासठ था और USA का पंद्रह था। अब मैं ये रैंक क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि USA इस हिसाब से बहुत ज़्यादा फ्रीडम देने वाली कंट्री में से आता है। USA जापान सबका रैंक पंद्रह था, ऑस्ट्रेलिया टॉप टेन में था और इजराइल भी बासठ नंबर पे था, लेकिन india एक सौ इकसठ नंबर पर था। लगभग में इजराइल सौ अंक पहले था वर्ल्ड फ्रीडम इंडेक्स में, जिसमें जर्नलिज्म और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन सब आता है, और freedom of expression mother of all freedom माना जाता है। तो इस वजह से इन सब की रैंक india से अच्छी थी। फिर क्या हुआ, अब USA अपने प्रोपोगंडा में ही फंस गया, क्योंकि इस रिपोर्ट में USA का सीधा हाथ होता है और वो india को टारगेट करते हैं हर बार। कहते हैं india में फ्रीडम नहीं है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है। अमेरिका के एक लॉ स्कूल में एक मुस्लिम छात्रा थी, फातिमा मूसा मोहम्मद। देखो आजकल इसके नाम से इतने सारे आर्टिकल वेस्टर्न कंट्रीज में छप रहे हैं, पूरा दिन इनका न्यूज़ चैनल इसी बात से भरा होता है। बारह मई को पब्लिक सिटी यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन सेरेमनी हुई, वहां पे इसने स्पीच दी। उस स्पीच में फातिमा मूसा मोहम्मद ने लिटरली अमेरिका को, उसके वाइट रेस को, अमेरिका के लीगल सिस्टम को, अमेरिका की पुलिस को, अमेरिका की आर्मी को, इजराइल को, इजराइल के लोगों को, यहूदियों को, सबको खूनी, कातिल और इनोसेंट लोगों को मारने वाला बताया। कहा कि पूरा अमेरिका और इसका लीगल सिस्टम ही करप्ट है, ये लोग सिर्फ और सिर्फ इनोसेंट लोगों को मारते हैं, पूरी दुनिया में ढूंढ ढूंढ कर मारते हैं। इन लोगों ने बहुत लोगों का कत्ल किया है और इजराइल भी इसमें शामिल रहा है। अमेरिका सिर्फ और सिर्फ इजराइल का सगा है। अमेरिका और इजराइल दोनों मिलकर प्रोपोगंडा फैलाते हैं पूरी दुनिया में, और इस वजह से ये लोग कातिल हैं इनोसेंट लोगों के। ये कहा फातिमा मूसा मोहम्मद ने, जो यमन मूल की है, USA में पढ़ती है। इसके बाद में जो यहूदी एक स्ट्रॉन्ग लॉबी है USA में, उसने लिटरली कंपेन चलाया है। इवन दो इजराइल टाइम्स ने भी बहुत आलोचना की, और यह अमेरिका और इजराइल वर्सेस अरब कंट्रीज हो गया। इसमें एक स्टेट एफिलिएटेड मीडिया है कतार का, अल जजीरा, उसने लिखा है कि बुलिंग कर रहे हैं फातिमा मूसा मोहम्मद को, बुलिंग कर रहे हैं इजराइल और ये यहूदी लोग और वाइट रेस जो है USA की वो, क्योंकि इन्होंने उसको टारगेट किया था। इसमें कुछ भी गलत उन्होंने नहीं कहा, कातिल बताया है, तो ये कोई बुरी बात नहीं है।
To protect the organizers fighting endlessly day in and out with no accolades, no cameras, no votes, no P H D grants, working to lift the facade of legal neutrality and confront the systems of oppression that wreak violence on them. Systems of oppression created to feed an empire with a ravenous appetite for destruction and violence. I want to celebrate C U N Y Law as one of the few, if not the only law school, to make a public statement defending the right of its students to organize and speak out against Israeli settler colonialism.
That this, that this is the law school that passed and endorsed B D S on a student and faculty level, recognizing that absent a critical imperialism, settler colonialism lens, our work and this school's mission statement is void of value. That as Israel continues to indiscriminately rain bullets and bombs on worshipers, murdering the old, the young, attacking even funerals and graveyards, as it encourages lynch mobs to target Palestinian homes.
Reason सब कुछ ये आ जाता है कि अब जो उनके सांसद हैं यूएस के, चाहे वो रिपब्लिकन हो चाहे डेमोक्रेट हो, वो लोग कह रहे हैं कि ये बहुत गलत है और ऐसे स्कूल और ऐसे यूनिवर्सिटी की फंडिंग बंद कर देनी चाहिए। जिस पार्टी के नेता डोनाल्ड ट्रंप है यानी रिपब्लिकन, उसके एक सांसद हैं जोश गैथमियर, उन्होंने कहा सरकार सिर्फ इतना बताया कि हेट स्पीच नहीं तो और क्या था, इस तरह के लोगों के लिए सोसाइटी में कोई जगह नहीं है। न्यूयॉर्क सिटी के मेयर एरिक एडम्स ने कहा ये हरकतें सहन नहीं की जा सकती। नाइनटीन एटी सिक्स में भी इस तरह की हरकतें हुई थीं। और जो प्रेजेंट टाइम में गवर्नमेंट है USA में यानी डेमोक्रेट्स, उसके सांसद हैं माइक लाउर, उन्होंने कहा कि ये किसी स्टूडेंट की स्पीच थी या किसी कट्टरपंथी नेता की, वक्त आ गया है कि इस तरह के लोगों के साथ सख्ती से निपटा जाए। सबसे पहले तो इस यूनिवर्सिटी को मिलने वाली सारी फंडिंग बंद करनी होगी। ये लोग अमेरिकी टैक्स पेयर के पैसों पर पलते हैं और उनकी ही जान लेने की साजिश रचते हैं। ऐसे तमाम कॉलेज और यूनिवर्सिटी अब बंद किए जाने चाहिए। पूरा वेस्टर्न लॉबी इनके पीछे पड़ा हुआ है और ओबियसली इन्होंने ज्यूस को बहुत टारगेट किया है, तो इस वजह से ज्यूस कम्युनिटी के अगेंस्ट कोई कुछ बोलता है तो उसे कहा जाता है एंटीसेमिटिज्म। इजराइल ने क्लियर कर दिया है कि यह एक एंटीसेमिटिज्म है और इस तरह से ज्यूस कम्युनिटी को टारगेट किया जा रहा है। और वैसे भी बहुत स्ट्रॉन्ग लॉबी है ज्यूस की USA में, तो प्रॉपर कंपेन चला रही है। अल जजीरा अपने पक्ष का लिख रहा है, न्यूयॉर्क टाइम्स और टाइम्स ऑफ इजराइल अपने पक्ष का लिख रहा है। तो ये पूरी तरह से फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक ऐसे बयान को एक्सेप्ट करने की बात है जो बहुत ही ज़्यादा कट्टर प्रतीत होता है। अब इसमें क्या है कि india की रैंकिंग तो बहुत नीचे है, ओवरऑल वर्ल्ड में एक सौ अस्सी कंट्रीज़ में से एक सौ इकसठ है, अमेरिका पंद्रह पे है और इजराइल इकसठ पे है, वो भी india से लगभग में सौ अंक ऊपर है। तो ऐसे में ये बात आती है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच का जब इतना ज़्यादा ढिंढोरा ये लोग पीट रहे हैं तो फिर इस बात को एक्सेप्ट क्यों नहीं कर लेते कि ये तो फ्रीडम ऑफ स्पीच था, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन था, मदर ऑफ ऑल फ्रीडम माना जाता है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, तो एक्सेप्ट कर लो फिर। और नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं तो india को एक सौ इकसठ रैंक क्यों दे रहे हो अगर india इस तरह के मुद्दों को सख्ती से निपटाता है तो। वैसे india में इस तरह के बयानबाजी होती रहती है और किसी को कुछ नहीं होता है, आए दिन इस तरह की बयानबाजी होती है india में, तो इससे आगे भी मामला चला जाता है और कुछ नहीं होता है। पिछले एक डेढ़ सालों में ये देखने को बहुत मिला है। लेकिन फिर भी india को इतनी घटिया रैंकिंग वर्ल्ड फ्रीडम इंडेक्स में देने का जो ये तात्पर्य होता है वेस्टर्न कंट्रीज़ का, ये यही होता है कि इमेज ख़राब कर दो, बाकी अपने वहाँ एक स्पीच नहीं एक्सेप्ट कर पा रहे हैं। ओबियसली बहुत ज़्यादा भड़काऊ स्पीच है, एंटीसेमिटिज्म भी है, इस तरह के बयान का उपयोग नहीं करना चाहिए। और कम से कम एक कानून की छात्रा से तो कोई उम्मीद ना ही रखे तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि उनको तो सारा नियम और कानून पता ही होता है। लेकिन है क्या कि जो ये फातिमा मूसा मोहम्मद हैं, इसका पहले लिंक था जो Palestine के लिए लड़ रहे हैं या Palestine का पक्ष है उस संगठनों के साथ में, तो बेसिकली उस तरह का इसका जो माइंड है वो वर्क करेगा, तो वो Palestine का जो दर्द है इसके दिमाग में चलता रहता है, इस वजह से इसने इस तरह से बोल दिया है। होता क्या है, आजकल लोग क्या करते हैं, अपनी ड्यूटी भूलकर अल्टीमेटली एक्टिविस्ट बन जाते हैं। अगर वो जर्नलिस्ट है तो वो अपने आप को एक्टिविस्ट समझता है, किसी एक पक्ष की बात बोलना शुरू कर देता है, वो सोचता है ये मैं एक्टिविस्ट हो गया इस पार्टी का। वही हुआ, वो एक लॉ छात्र थी, ये भूल गई, बल्कि एक एक्टिविस्ट की तरह इस तरह से बातें करने लगी। लेकिन अब यूएस अपनी महानता दिखाए, पंद्रहवां रैंक है वर्ल्ड फ्रीडम इंडेक्स में, एक्सेप्ट कर ले, और नहीं कर रहा है तो फिर india को एक सौ इकसठ देने की क्या बात थी, खुद को भी ले जाए एक सौ अस्सी रैंक पे, तब बात बनेगी। ऐसे थोड़ी ना होता है कि india को आप टारगेट करोगे हर जगह पे और खुद एक स्पीच नहीं एक्सेप्ट कर सकते एक छात्रा की, कह रहे हैं कि पूरी यूनिवर्सिटी बंद करवा देंगे।
मोदी योगी मुर्दाबाद मुर्दाबाद मुर्दाबाद, मोदी तेरी कब्र खुदेगी, कब्र खुदेगी, कब्र खुदेगी, मोदी तेरी कब्र खुदेगी।
ब्राह्मणवाद से आजादी, अरे आर एस एस से आजादी, अरे मोदी सरकार से आजादी।
आर एस एस, ब्राह्मणवाद, मोदी योगी, यहाँ क्या मतलब है इन सब? उन्होंने बोला है, रिकॉर्डेड है मेरे पास, रिकॉर्डेड है। इसमें सवाल, you are here to support wrestlers ना?
Yeah, yeah, yeah.
तो आजादी स्लोगन्स का क्या मतलब है? यहाँ ब्रिज भूषण की बात होनी चाहिए। आप इस आंदोलन को कमजोर कर रही हैं इस प्रकार के नारों को लगा के।
We are demanding, uh, we are demanding the arrest of the Brij Bhushan and
बिल्कुल सही बात है, लेकिन पहलवानों की बात में आजादी के नारे का क्या मतलब है? मोदी तेरी कब्र खुदेगी।
Now, these kind of slogans being raised by Congress workers and supporters on the day that we saw a close aide of the Gandhi Parivar and a former union minister come out and liken the Prime Minister to Hitler. Listen in to what Subodh Kant Sahai, former coal minister, had to say.